Hello and welcome to our YouTube channel makethelifebright. Students, अभी हम लोग देखने वाले हैं इंग्लिश क्लास टेंथ का आंसर की, और हमारे पास है सेट नंबर फोर जिसका क्वेश्चन paper code है zero zero two slash one slash four. और हम लोग स्टार्टिंग जो करेंगे वो सेक्शन बी से करेंगे। Okay, section B means grammatical और रिटन वाला जो पोर्शन है राइटिंग स्किल से रिलेटेड, तो ये वाला हम लोग देखेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर हम सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो, अ, आंसर अगर देखें नाइनटीन का तो नाइनटीन का आंसर सी हो जाएगा, ट्वेंटी का अगर आंसर देखें तो ए, ट्वेंटी वन का बी, ट्वेंटी टू का हमारा हो जाएगा बी। ओके, ट्वेंटी टू के बाद अगर ट्वेंटी थ्री पर आए तो ट्वेंटी थ्री नंबर का हमारा आंसर हो जाएगा बी, ट्वेंटी फोर का आंसर होगा सी, ट्वेंटी फाइव का आंसर होगा बी। ओके, ट्वेंटी फाइव ये रहा। ओके, ट्वेंटी सिक्स का आंसर होगा बी, ट्वेंटी सेवन का ए हो जाएगा। ओके, ट्वेंटी एट का अगर बात करें तो ट्वेंटी एट का आंसर डी होगा, ट्वेंटी नाइन का आंसर डी होगा, थर्टी का भी डी होगा आंसर, ठीक है। थर्टी वन का भी आंसर हमारा डी हो जाएगा। और थर्टी वन तो थर्टी टू देखें तो थर्टी टू का हमारा आंसर क्या होगा, थर्टी टू का आंसर बी हो जाएगा, थर्टी थ्री का आंसर भी, सॉरी, थर्टी थ्री का आंसर डी होगा, एंड थर्टी फोर का जो आंसर है, थर्टी फोर का आंसर हमारा हो जाएगा बी, थर्टी फाइव का आंसर हो जाएगा बी, थर्टी सिक्स का आंसर होगा ए, ओके, थर्टी सिक्स का आंसर होगा ए, थर्टी सेवन का आंसर होगा ए, थर्टी एट का आंसर बी होगा। ओके, थर्टी एट का आंसर बी होगा, थर्टी नाइन का अगर देखें तो थर्टी नाइन का आंसर हमारा डी होगा, फोर्टी का आंसर बी होगा, फोर्टी का कितना हो जाएगा, फोर्टी का आंसर हमारा बी हो जाएगा। ओके, फोर्टी वन का अगर देखें तो यहाँ से हमारे पास क्वेश्चन है फोर्टी वन का, तो फोर्टी वन का सी होगा, फोर्टी टू का भी सी होगा, फोर्टी थ्री का अगर देखें, फोर्टी थ्री का आंसर हमारे पास ए होगा, फोर्टी फोर का डी होगा, फोर्टी फाइव का ए होगा, फोर्टी सिक्स का ए होगा। ओके, फोर्टी सिक्स का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। फोर्टी सेवन थोड़ा डाउटफुल है, ठीक है, आ, मुझे जहाँ तक लग रहा है ए और डी ये दोनों लग रहा है, तो आप थोड़ा देख लेंगे, ठीक है। फोर्टी एट नंबर अगर देखें तो सी होगा, फोर्टी नाइन का आंसर अगर देखें तो फोर्टी नाइन का आंसर हमारा हो जाएगा डी, फिफ्टी का आंसर हो जाएगा डी, फिफ्टी वन का आंसर हो जाएगा डी, फिफ्टी वन का भी क्या होगा डी। ओके, फिफ्टी टू का आंसर होगा बी, फिफ्टी थ्री की अगर बात करें तो ए हो जाएगा, फिफ्टी फोर का अगर देखें तो सी होगा। ओके, फिफ्टी फाइव का आंसर ए हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स का अगर हम बात करें तो फिफ्टी सिक्स का आंसर ए हो जाएगा, फिफ्टी सेवन में मुझे डाउट है बी और सी में, तो आप देख लेंगे। फिफ्टी एट का आंसर डी होगा, फिफ्टी नाइन का आंसर हमारा हो जाएगा सी, एंड सिक्सटी का आंसर हो जाएगा ए। ओके, चलिए अब हम लोग सेक्शन ए में जो कि पैसेज से रिलेटेड था, ओके, तो सेक्शन ए देखते हैं और सेक्शन ए में हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। ओके, तो ये पैराग्राफ से रिलेटेड था सेक्शन ए। तो इसका क्वेश्चन नंबर वन से हम लोग देखते हैं क्या इसका आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर हो जाएगा बी, टू का आंसर होगा डी, ओके, टू का आंसर कितना हो जाएगा डी, थ्री का आंसर डी होगा। फोर का अगर आंसर देखें तो फोर में ये जो क्वेश्चन था mother spend most of her time at home, तो ये मुझे करेक्ट नहीं लग रहा है, लेकिन सेकंड वाला करेक्ट मुझे लग रहा है, तो ये अपने अकॉर्डिंग थोड़ा देख लीजिएगा। फाइव नंबर आंसर जो है, फाइव नंबर का आंसर डाउटफुल है थोड़ा, तो ये आप देख लीजिएगा एक क्वेश्चन। सिक्स का आंसर सी हो जाएगा, सिक्स का आंसर कितना हो जाएगा, सिक्स का आंसर सी होगा। सेवन का आंसर सी होगा। एट का अगर देखा जाए तो ए हो जाएगा। नाइन का अगर आंसर देखें तो नाइन का आंसर सी होगा। टेन का अगर देखें तो टेन का डी हो जाएगा। अब नेक्स्ट पैराग्राफ से related it means question number eleven पर आएंगे ना, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर होगा डी। ट्वेल्व का डाउट है थोड़ा ए और डी में, तो वो देख लीजिएगा, और थर्टीन का सी और डी में डाउट है, तो ये दोनों आप देख लीजिएगा, ठीक है। फोर्टीन की अगर बात करें तो आंसर सी होगा, फिफ्टीन का आंसर सी होगा, सिक्सटीन का आंसर अगर देखें तो सिक्सटीन का आंसर हमारा डी हो जाएगा, सेवनटीन का आंसर बी होगा, एटीन का भी आंसर कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा। और यहाँ सेक्शन बी तो फिर हम लोग देख चुके ही हैं, ठीक है। तो I think आप मैच कर लिए होंगे सारे क्वेश्चंस, और आपका कितना मार्क्स ऑब्टेंड हुआ ये आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करेंगे, ओके। तो चलिए हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।